हाय गाइस, कैसे हो आप सब? आज मैं आपको हेयर फॉल का छोटा सा उपाय बता रही हूँ। उसके लिए हमें चाहिए है सरसों का तेल और कैस्टर ऑयल। अगर कैस्टर ऑयल आपके पास नहीं है तो आप केवल सरसों का तेल या नारियल का तेल ले सकते हैं और उसको हल्का सा लुक वार्म, हल्का सा गुनगुना कर लें। और उसमें जो है विटामिन ई कैप्सूल जो आता है ग्रीन कलर का ईवियन का, वो उसमें आप डाल लीजिए। अगर आपके छोटे बाल हैं तो आप उसमें दो डालिएगा। अगर आपके बालों की लेंथ थोड़ी बड़ी है तो आप उसमें चार कैप्सूल जो है कैंची से काट करके या सेफ्टी पिन से उसमें होल करके और उसमें आप सरसों के तेल में आप इसको अच्छे से मिला लीजिएगा और तेल को हल्का सा गुनगुना ज़रूर करिएगा गाइस। और उसके बाद ये देखिए मैंने दो विटामिन ई कैप्सूल डाले हुए हैं। अगर मेरे बाल, बालों की लेंथ जो है थोड़ी छोटी है और अगर आपके बड़े बाल हैं तो ध्यान रखिएगा चार कैप्सूल आपको डालने हैं। <coughs> और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और मिक्स करने के बाद आप अपने बालों में उंगलियों की टिप्स से आप हल्के से पूरे सिर पर मसाज करिएगा और इस तरीके से, बल्कि बड़े हल्के हाथों से पूरे सिर में आप मसाज करिएगा। मेरी वीडियो जो है फॉरवर्ड की हुई है, इस वजह से स्पीड में है, इस वजह से आपको लग रहा है, लेकिन बड़े हल्के हाथों से मैंने मसाज किया है। और अच्छे से पूरे बालों में अप्लाई करिएगा इसको। और उसके बाद आप चाहें तो ओवरनाइट भी इसको रख सकते हैं। अगर आप, अगर आपको हैवी ना लगे, किसी किसी को ऑयल लगाने से, सिर में ऑयलिंग करने से हैवी हैवी लगता है, जैसा कि मैं अपना बता रही हूँ, मुझे बहुत ही हैवी हैवी लगता है। और कैस्टर ऑयल जो है वो थोड़ा हैवी भी होता है, थोड़ा सा ना गाढ़ा होता है कैस्टर ऑयल, और इस वजह से उसको आप दिन में अगर लगाइएगा, दिन में लगा करके आप तीन चार पाँच छः घंटे तक आप लगाए रहे, दो तीन घंटे तक भी लगाए रहे, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिएगा किसी भी हर्बल शैम्पू से या या जो भी आप यूज करते हो। और आपको जो है ये पूरे सिर में बड़े अच्छे से अप्लाई करना है और नी पहले तो पूरे जड़ों में लगाना है, उसके बाद पूरी लेंथ में आपको अप्लाई करना है। और जिसकी भी थ्रेडिंग हल्की होती हैं, जैसे कि घनी नहीं होती हैं, वो अपनी थ्रेड पर भी इस ऑयल को लगा सकते हैं। एक स्टेप मैंने इसमें दिखाया है, अगर आप गौर से देखेंगे तो। तो इस तरीके से आप सिर में मसाज करिएगा और आपका जो हेयर फॉल है वो दो तीन हफ्ते में विटामिन ई कैप्सूल को डालने से, अगर आपके पास कैस्टर ऑयल नहीं है तो आप मत डालिएगा, नारियल का तेल या सरसों का तेल लीजिएगा और उसमें विटामिन ई कैप्सूल आप डालिएगा और दो तीन हफ्ते में आपको रिजल्ट पता चल जाएगा। ये मैंने खुद अपने पे ट्राई करके देखा है फ्रेंड्स। केवल विटामिन ई कैप्सूल डालने से ही बालों का झड़ना काफ़ी कम होता है। और वैसे तो आप जानते ही हैं, बस पानी ज़्यादा पिएं और हरी सब्जियां खाएं, दाल खाएं और ये सब हमें खाना चाहिए। और इस तरीके से पूरे बालों में मैंने अप्लाई कर लिया है अच्छे से। और उसके बाद आप 10-15 मिनट तक अपने बालों में हल्के हाथों से मसाज भी करिएगा, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, इस तरीके से। और फिर आप सो जाइए, सुबह हेयर वॉश कर लीजिए। वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Okay, bye bye.